जलोदर रोग जिसे पेट में पानी भरना भी कहा जाता है, इस रोग में लहसुन का प्रयोग हितकारी है। लहसुन का रस आधा चम्मच आधा गिलास पानी में मिलाकर लेना फायदेमंद है। कुछ रोज लेते रहने से फर्क नजर आएगा। देसी चना करीब 30 ग्राम 300 मिलीलीटर पानी में उबालें, इतना उबालें कि पानी अपनी मात्रा से आधा हो जाए। इस उबले पानी को ठंडा होने पर छान कर पिएं। ये प्रयोग 25 दिन जारी रखें। करेले का रस 30 से 40 मिलीलीटर बनाएं और उससे आधा गिलास पानी में डालकर दिन में तीन बार पिएं। इससे जलोदर रोग निवारण में अच्छी मदद मिलती है। जलोदर रोगी को पीने के पानी की मात्रा कम कर देनी चाहिए। शरीर के लिए तरल पदार्थ की पूर्ति दूध से करना उचित है, लेकिन याद रहे, अधिक तरल से टांगों की सूजन बढ़ेगी। जलोदर की चिकित्सा में मूली के पत्ते का रस अति गुणकारी माना गया है। 100 मिलीलीटर मूली का रस दिन में तीन बार पी सकते हैं। मेथी के बीजों का इस रोग में उपयोग करना लाभकारी रहता है। रात को 20 ग्राम बीज पानी में भिगो दें। सुबह ये पानी छान कर पिएं। अपने भोजन में प्याज का उपयोग अधिक करें, इससे पेट में जमा तरल मूत्र के माध्यम से निकलेगा और आराम लगेगा। जलोदर रोगी रोजाना तरबूज खाएं। इससे शरीर में तरल का बैलेंस ठीक रखने में सहायता मिलती है। छाछ और गाजर का रस भी फायदेमंद है। ये शक्ति देते हैं और जलोदर में तरल का स्तर अधिक बढ़ने से रोकते हैं। अपने भोजन में चने का सूप, पुराने चावल, ऊँटनी का दूध, सलाद, लहसुन, हींग को शामिल करना चाहिए। इनसे जलोदर रोग दूर करने में सहायता मिलती है और पेट का फूलना भी कम हो जाता है। ये कुछ घरेलू पर कारीगर नुस्खे हैं जिनसे आप जलोदर रोग से मुक्ति पा सकते हैं।